आप मेंसे कितने लोग हैं जो बहुत excited हैं आज के session को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज की guest हैं तो आपका जो excitement level है वो और बढ़ जाएगा ये बताने से पहले के guest कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ YouTube के बारे में YouTube में क्या है कि पूरे वर्ड की अगर बात करी जाए तो करोडो चैनल है जो अलग-अलग genres में हैं अलग-अलग categories में हैं उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे वर्ड में जो वर्ड का number one motivation channel है वो मेरा है और जो वर्ड का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guest है उनके 17 million से ज़्यादा subscribers है Please give an energetic and warm welcome to the one and only answer चाहँ चाहँ जी कैसे हैं है इससे पहले कि audience आपसे कुछ पूछे या इंट्राक करें मेरे माइंड में एक question है आपके लिए जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे comment section में भरा पड़ाता Khan sir kamayenge, Khan sir kamayenge मतलब आपसे क्या जादू कर दिया आपने बच्चों के ओपर यह सवाल हम आपसे भी पूछते है हमारे भी इतना कमेंट है मेरे तो ओफिस में लोग चले आएं कि सर कभ जा रहे हैं क्या हम तो कर तो एग्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है क्या हम लोग का मेन है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आया है उसके मन में कोई डाउट न राजा हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा हैं तो भूल के दिखाओ याद कर गे नहें अचलिए को जिसर पॉइंट पर पढ़ा थिर हैं थिंक वह सबसे कम है वह बहुती कम है सर यह जो का कल्चर है यह ना इंडियन कल्चर नहीं है हमरा इंडियन कल्चर गूरुदकशिना है उस हिसाब से वह सही है आक्सीजन जैसे जिंदगी के लिए जरूरी है वैसे एजूकेशन जरूरी है कोई यह नहीं कह सकता है कि पैसे के वज़े से खानसर के आँ से लॉट गया है क्या बात मैंने देखा कि आपका जो चैनल है कि यह पिछले तीन साल के अंदर अंदर ही ग्रो किया है हमको जब चैनल सुरुआ तो एक दिन में हम चार-पांच वीडियो बनाएं हमको कुछ आता आज भी नहीं आता इतना तो हम देख के कैमरा हम रहा तो हम कन्फूज हो गएं बापरे तो हम एक ही दिन में वीडियो शूट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो नहीं छे साथ वीडियो एक ही बार सूट कर लिये और एक जो तहें जिनका कैमरा व अगरा थमें पस कैमरे भी नही थे उस ताइम और कैमरा 35,000 था था तो छे महीना पाइसी में लग गया कि पाइसी में पहुंच जाएगा तो उनके कैमरे से सूट किये उन्होंने कोई चार्ज लिया उसके बाद हम छोडी दिये लॉगदाउन लगा तब हम कैं आप कैसे पढ़ाएंगे तो एक दिन दो दिन करते करते अचानक लंबा हो गया तब हमको लग मेरा चैनल भी है वहाँ पर तो उस समय उस पर लगभग 30,000 सब्सक्राइबर हो चुके थे तो जैसे लॉगदाउन लग तो उस पर पढ़ाना चालू कि और पतानी क्या लोगों को पढ़ाई में इतना इंट्रेस्ट आगया कि आपका स्टाइल एसा है तो आपका स्टाइल साथ-साथ में जो भीच भीच में आप थोड़ा बद छोड़ते रहते हैं न मतलब जो एंटेइन्मेंट चलता रहता है ये बात हम दिखे जब हम गुलाम थे नम तो अंग्रेजों ने एक चाल चला था कि भारत को हम फीजिकली गुलाम रखेंगे 100-200 साल मेंटली हजार साल कर देंगे उन्होंने पढ़ाई का मोडलड चींज कर दिया उन्होंने ऐसा डिजाइन किया कि टीचर की रिसप зр relevant ये ख़तम नहीं हो जाती पढ़ाना वह प्रbell evolves अगर लड़का आपके समझाने कि बाद ये या तो आपकी गलती है लड़का हमसे उसे पुछता है सरल इतनी कोंपिटेंस नेक्स लेवल है का अंसर का मालना पड़ेगा और शायद यही वजय है इनकी जो ग्रोथ है उसका किसी ने शायद सपने भी नहीं सोचा होगा कि पिछले दो साल के अंदर अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि आपके 30,000 के करीब सब्सक्राइबर्स थे आज की डेट में 17,000,000 है और मेरा एक क्वेशन और है इससे पहले के ओडियंस में से आपसे कोई क्वेशन पूछे कि कई बार आप ऐसे भी टॉपिक्स टच करते हैं जो थोड़े से कॉंट्रोवर्शल है या थोड़े से सेंसिटिव हैं जिसके ओपर बात करने की हिम्मत I think बहुत ही कम लोगों में है तो आपको कभी यह नहीं लगता है कि कहीं ज्यादा तो नहीं हो रहा है इसको थोड़ा रोक देते हैं थोड़ा कम कर देते हैं क्योंकि कोई लाइन ही नहीं है वैसे तो बोलने को तो आप कुछ भी बोल दो कि अच्युली बच्पन से हमको फॉज में जाना था और फॉज वालों के लिए यह सम माइने नहीं रखता उसको करना है मतलब करना है तुम सामने कुछ भी रहो ड़संट मैटर और मैंने यूट्यूब पर देखा कुछ वीडियो में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहां पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे कुछ बम गिरे थे कुछ बहुत सॉलीट जगा गिरा था फटा नहीं हो मतलब आपके आसपस बम को भी पता है कि टीचर की इज़त किया जाता है मैं समझ पा रहा हूं कि आपके अंदर जो अटिट्यूड है कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्चपन से ही फौज में जाना चाहते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े है एक तरीके से बस फर्क यह है कि आपके हाथ में कलम है हतियार ना हो करके हतियार से एक अधि हर कूरितियों से लड़ सकता है हर तरह की समस्याओं से और यह कैसा हातियार में मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता है मेरा कोशन यह है कि अभी प्राइवेट ऑगनाइजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का यह सिस्टम जो है खतम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सब काप बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पुलिस वाला लाठी हो पुलिस वाला लाठी है और स्टेज पुला के ब मतलब की डरते नहीं आपसे और इस तरीके से कैसे कनेक्टेड हैं आपसे हैं और एक और कोशन सार यू पीसी का जो आपना बैच स्टार्ट करने वाले है ठीक है उसके बार में बताईये सार क्यों कि मुझे मतलब कुस इश्यो करना है ठीक है और संदेप सर को देख लिए मे इस द्रही देख भी आपसे विए और में अधने ऐसे की शितल बोला करूगा और डर का होना बहुत जरूरी है यह इदर भी अपने आप में एक मोटिवेशन है क्यूंकि जब आपके अंदर एक थोड़ा सा ढर रहे ना तर डर के भागएम अथ एक ऐसा डर जसको आप कर जाएंगे आप तो लड़कों के अंदर यह डर बनाना भी जरूरी रहता है और यही बात यूपीएसी वाले की जो आपने बोला बहुत सारे लड़के वेट कर रहे हैं यूपीएसी की क्योंकि दो धाइलाग फीस सारे लोग एफॉर्ट नहीं कर सकते हैं और हमारा वही रह तो किसी के रिक्सा वाला सबजी वाले यही लोग इनको डाहिलाग रुपे इनके पूरी संपत्ती नहीं होती है फीस कहां से भरेंगे माथ उसके रहेंगे कहां से तो ओल ओबर इंडिया से कश्मी से कन्या कुमारी तक गरीब से गरीब भी लाड़का उसको पढ़ सकता है यह कुछ हजार रुक्य मंतली 12-14 साल का पड़ेगा खतम हो जाएगा इतना महीं यह जो डंडे बात इन्होंने कहीं यह सच है मतलब आप सच में एक डंडा रखते हो पुलिस काई है वो और मारते हो हाँ कि मतलब कोई लड़की छेड़ता है या इसा कोई बी उल्टा पुल जाएगा जैसा भी रहें कुछ भी पिताना तो उनको फिक्स है एक थो कोई मतलब विधायक जी थे उनके लड़का को पीट दिया तो चला है दल बल लेकर अपना उसने घर पे नहीं बताया था कि सर ने पिता है बस बोल दिया कोचिं में पिता है बात में पता चला हम पिते बाकी अफसार से पुछी है आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन अब मुझे इनकी डंडे वाली कानिया सुन करके डर लग रहा है कि कहीं मैंने गलती से कुछ बोल दिया और इनोंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यहीं आ करके अगर इनोंने मेरी पिताई तो बहुत बुरा हो जाएगा तो इसलिए हमको थोड़ा दर लग रहा है आपकी डिली कितने गंटे क्लासे सोती है 6-7 गंटे अभी भी खुदी करते हो आप हमारे स्टाप परिशान रहते हैं हम देड दो बज़े सोते हैं सुबद छे बज़े उड़ याते हैं परिशान र दिन में सोते ही नहीं है विचारा कहीं कहीं जा के सोते रहता हैं सीट बांदी एक तुम ही समय सोजना तुम ही दर सोजना आपकी शादी होगी और नहीं है अभी मेरी खुछाली देखके आप आप आइडिया लगा सकते हैं आप देखके तरव हाद Kids घृव पर देखके जा सकते हैं हम लाइफ में कोई decision लेते हैं कि हमें इस पर्टिकुलर चीज करनी है और क्योंकि हम decision लेते हैं तो हमारी आदत है कि हम चाट लोगों से पूचते है कि तुम बता तेरी क्या राया तूउ थे जया राया तो उन में से अगर कोई हमें कह देता है कि यह बेकार डिसीजन है मत कर तो हमारा माइंड कईना कई डाइवर्ट होने लगता है और उसकी वज़े से हम अपना डिसीजन चेंज कर देते हैं तो मेरा कुशन यह है कि कैसे हम अपने डिसीजन पर स्टिक रहे कैसे हम जो दूसरे के ओपीनियान उनको अफेक्ट ना होने दे अपने उपर दूसरे से सला लेने से पहले एक बार खुद उस पर रिसर्च कर लेना चाहिए ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है आपको समझ में आना चाहिए यहां पर ऐसा नहीं है कि कई बार ऐसे होते हैं कि दूसरे वाले को एक्सपिरियंस होता है तो अगर आप आपको पहले से आइडिया है, उसके बारे में आप बहतरीन ढंग से रिसर्च की हैं कि क्या इसमें प्लस पॉइंट है, क्या निगेटिव है, उसके बाद आप किसी से सला लेने जाहिए, इन है कि मन मैसी आप बता गडबा जाएगा तुम आप पहले आपको R&D करना पड़ता कि यह जो आपने काना कि अपने decision पर stick कैसे रहें, यह कोई अच्छी quality नहीं है, क्योंकि time to time आपको अपने decisions को change करना होता है, जैसे आपने चाट लोगों से discuss किया, कोई इंसान कुछ positive बोल रहा है, कोई negative बोल रहा है, उससे फर्क नहीं पढ़ना चाहिए, डिपेंड यह कर रिसर्च करनी है, और फिर रिसर्च करने के बाद में final decision अपना खुद को होना चाहिए, अब वो decision उससे अलग भी हो सकता है, जो आपने पहले लिया था, और वो same भी हो सकता है. Sir, मेरा question दोनों से है आप से, how to deal procrastination and laziness? हमारा ब्रेन है यह बहुत आलसी टाइप का, इसको आराम खोजना पसंद है, अब थोड़ा सा भी है इसको आराम के और लेकर चलेगा ना तो फिर उधरी रहेगा, आप सोचेंगे 10 मिनट अराम कर लेता है ना तो 10 मिनट दो घंटा बना देगा, उसको टॉर्चर किजे, चल आप सब्सक्राइब कर दो घंटा बरबात कर दी आपको, हाभी मत होने दीजेगा उसको अपने उपर, प्रोक्रास्टिनेशन को तोड़ने का एक ही तरीका है, सबसे छोटे लेवल पर ले आगर कि उस गोल को तोड़ दो, यानि वो गोल बहुत बड़ा है, उसको ब्रेकड का ड्राइविंग स्कूल है, उदर जा करके पैसे दे दो, अब फस गए ना, तो फसा दो अपने आपको, दिमाग ये लगाओ कि अपने आपको कैसे फसाया जाए, जब हम फस जाते है ना, तो फिर हमको वो काम करना ही पड़ता है, then there is no looking back, जब तक आप सोच रहे हो, तब तक सोच रहे हो, उसको बोलते है, paralysis of analysis, कि आप सोचते चले जा रहे हो अपने mind में, मैं ये करूंगा, वो करूंगा, वो करूंगा, वो करूंगा, और procrastinate हो रहे है, वो चीज़ तलती चली जा रहे है, तो उसको छोटे चोटे चोटे लेवल पर breakdown करके उसको कर दो, that is number one, और वैसे कहा भी जाता है, कि अगर कोई काम आपको करवाना है, तो ऐसे किसी इंसान को दो जो बिजी है, ऐसे आदमी को मद्दो जो खाली है, ये परफेक्ट इगया, किसी को भी आप दिखेगा, जिसको आप कहते हैं, कि मतलब ठीक ठाक, आप समझते हैं कि नहीं ये बहुत आ ये करेंगा, एक काम खळम Св мощris उसको लगे कहा है, टूसरा कर दाकी और वहीं जिसको लगे का है, अर दूसरा करना चाहिए, और वहीं जिसको दिखियार करता है, कभी नहीं, और छी हमिकझे को बहुते हैं लाइक पूछेए में पुछे को कि की पूछए हैं अरे इसे तो फिर ऐसा इरिटेशन या फिर एंजाइटी या फिर क्यों और करना है या फिर भी नहीं हुआ उचेज हमेशा रहला तो वो कम क्यों से गरल जाए तरगेट्स को ना हम लोग को एक अपनी हिसाब से पहले फिट करना चाहिए ऐसा नहीं कि दूसरे किसी इंसान को देखके हम टार्गेट फिट कर ले कोई लड़का आठ घंटा पढ़ रहा है कोई पहली बार अभी पढ़ना ही चालू किया उसको देखके आठ घंटा पढ़ेगा तो पढ़ाईए छोड़ देगा तो आप अपनी चंटा के हिसाब से देखिए कि आप कितना पढ़ सकते हैं अगर आपने एक घंटे को बना लिया कि हम एक घंटा पढ़ सकते हैं अगले एक हपते तक उसको सस्टेन रखिए जिम में कैसे करते हैं लोग पहले दिन उठा लीजेगा एक कुंटल तो हार्ट अ अब संदी का मोटीवेशन देख कि इसका मतलब कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएंगे धगल देंगे तुमको हाला कि आइसा कर देते हैं लेकिन ऐसा करियेगा लोग नहीं चंपता पता होना चाहिए आपके अंदर एंजाइटी हो रही है कि मैंने कर तो लिया है आप यह कि आप यही मने काव है क्यों कर लिया है कि एक चूट तो लही है तो बेसीखली आपको यह देखना कि अगर आपके लुद एक अच्छे स्टुडेंट हो क्यों कि बहुत सारे स्टूटेंट्स ऐसे हैं उनको पढने के नाम से लाएंटि होती है तो आपको इन्जाइटी हो कि मैंने पढ़ लिया दिन में मानो 8 गंटे का अपने टार्गेट सेट किया और 6 गंटे पढ़ लिया या मालो 8 गंटे भी पढ़ लिया फिर भी anxiety हो रही है कि मैंने 10 गंटे नहीं पढ़ा तो यह तो अच्छी quality है न यह तो एक brilliant student की quality है क्योंकि anxiety उसी को होती है जो care करता है जिसको परवा है उसी को anxiety होती है जैसे अपने बच्चे के जैसे एक मा को अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है हुसलो हँसलो, मजा और आलो कोई बात नहीं edit कर देंगे इसको हम जैसे एक मा है उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तबित खराब हो जाए उसको anxiety होती है चाहे बच्चा ठीक भी है डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि मां को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो इस वज़े से आपके अंदर anxiety हो रही है which is normal जहाँ पर प्यार मुबबत होती है वहाँ पर थोड़ी बहुत anxiety तो होती ही है समझ रहे हूँ ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोग समझ रहे हूँ ना मैं कहां जा रहा हूँ जब वह किसी और से बात करती है तो anxiety होती है आपकी स्टोरी अमने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये decision कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए अटलीश्ट नववे रुपे चाहिए थे जेवे चालीस रुपे थे कैसे घर जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुपचा बटे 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 काई कि अब बहुत टेंशन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पर तो किराई की रूम पर या अदमी सारे लोग रहते हैं गए महाँ पर तो रूम लॉक हो गया था तो खटकटा है तो उपर से गुच्छा से बोले जो ओनर थे क्या टाइम हो गया है तो नो दस बज रहा ह गाड़ी देखिये तो देखिये तो दो बज रहा था रात का दो धाई बज गया था वाँ टेंशन में आप तो होता है कई बार ऐसा समय आएगा कि लगेगा जैसे अब कुछ नहीं हो सकता है तो इससे घबराना नहीं है कभी-कभी गुच्छे की आखरी चावी भी ताला ख चाहरा हूं कि वह ऐसा क्या था जहांसे कि आपका दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि मैं पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का चेंज लेकर करके आ सकता हूं एजूकेशन फिल में रेवलूशन लेकर आ सकता हूं यह सोचना ही बहुत लोगों के बसका नहीं है मेर अगर आप समझ पाए तो बहुत आगे जाओगे लाइफ में एक वो होते हैं जो ये सोचते हैं कि हमें सब कुछ मिल जाए हमें कुछ भी करना ना पड़े दूसरी कैटेगरी होती है लोगों की जिनको जितना मिलता है उसमें भी चोरी चकारी करते हैं या कोशिश करते हैं कि उससे कम दे सामने वाले को जितना की हमें मिल रहा है तीसरी कैटेगरी होती है लोगों की जो इनके जैसे लोग होते हैं वो क्या करते हैं वो यह सोचते हैं कि अगर मैंने किसी से एक रुपे भी लिया देखा जाए तो दो डाइसो रुपे कुछ भी नहीं होता है दो डाइसो रुपे अगर मैंने लिया तो कैसे उसको चार सो रुपे की वैल्यू दू यह ज़द थिंकिंग है ना यही एक फर्क होता है एक ऐसे इंसान में जो बहुत आगे निकल जाता है और उस इंसान में ज चुछ यह जाता है यह जो आपके अंदर नहीं कभी छुपा हुआ है कही जो बहारा ना चाहता है कभी आपने सोचा होगा कुछ अबी कभी एक चीज यह सगत का बहुत अच्छ पड़ता है यह चीज को हमें संगती का मतलब हलके में ले लेता है संगती का मतलत है संग संग गती, तो अच्छे लोग के साथ रहेंगे, तो संग संग अच्छी गती होती जाएगी, घराब में रहेंगे, तो इभी होता है, बट अपने आपको सोचना चाहिए, कि हम केवल जी के मर जाएए, इसके लिए नहीं आए है, लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं अपने हमारी एक ही सोच है कि जाने के बाद इस दुनिया से हमको मतलब एक चीज देना चाहते हैं स्टूडेंट्स को कि वो याद करें कि इस पैसे की भागदोर की दुनिया में हर कोई दोनों हाथ से लूटने में लगा है जाने के लिए खाली हाथ जाने के लिए यह सब को लगाया तो हर कोई को यह सोचना चाहिए कि था कोई इंसान जो इतने कम फीज में इतनी सिक्षा जो महंगी थी जो कमाने का रास्ता था उसको भी एक्टम कर दिए कि अब लोगों को अपनी फीज बढ़ाने डर लगता है कि अजय करता है कि खान्सर इतना ले आप बड़ को अधिए अधर आगे कर दो आगे है कि अधर अधर लेक्र यह समय और समाजदारी बहुत फरक होता है अगर समय रहते हैं समझदारी आ गई तो इंसान कामियाब हो गया लिंगे अगर समय सला गया फिर समझदारी फिर दो पेकार है तो सर मतलब कुछ आपको ऐसे चीज़ लाना चाहिए जो मतलब बच्चों जो तयार हो रहे हैं उनको यह चीज़े मतलब एंटाइम पर दिखे सिर्फेशर्डिए मेरी बाव नहीं सुलब यही होता है सरे कंई सर्क्मोडीवेशन जाने हो जाता है कि अ जब आप इस्ट्रॉगkom से कम चीजDयों को अपने अपर खर्चकिए जादे से जादे सिखने में खर्च किए अगर आपको राजा बनने का सौक है, तो गुलाम की तरह मेहनत करना सिखिए, तब राजा बनने है। ये दुख, ये दर्द, ये सब तेरे अंदर हैं। तू अपने बनाएं इस पिजडे से बाहर निकल के देख तू अपने आप में एक सिकंदर हैं। ताइंक यू सो मच सर वर कमिंग। बहुत मज़ा आया मेरे को आपके साथ में इंट्राक करके। आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा। ताइंक यू सो मच जी। जी साथ होगा। जी कॉल झाल मारती नहीं स्पत्राप्ट यून झाल जी झाल यू झाल